Hello friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A06 Android Mobile Phone में आप अपने Mobile Phone के Camera का Watermark Change कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको डीटेल में जानकारी देने वालों तो चली वीडियो को इस्टार्ट करते हैं देखें सबसे पहले आपको Mobile Phone का Camera ओपन करना है आपको पहले तो ये नीचे की साइड ये फोटो का सेक्शन सेलेक्ट करना है अब यहाँ पर देखें सबसे उपर इस सेटिंग का जो आइकन है सेटिंग पर सेलेक्ट करना है अब इस पेज में आपको नीचे ये उप्शन मेंता है Watermark Watermark का जो Name है नेम पे सेलेक्ट करना है तो आपका इस तरीक से Watermark का पेज आएगा इसमें आपको सबसे उपर इफ के सामने वाला बटन जो है इसे पहले चालू करना है तो चालू करेंगे तो नीचे की साइड आपको ये सारे उप्शन दिखाई देने लग जाते है तो इसमें आपको ये जो Model Name है न Model Name के सामने जो Edit का उप्शन है Edit पे सेलेक्ट करना है तो आपको ये पेज आता है आप देखें इस पेज में आपको जो भी Watermark पहले से लिखा हुआ है इस Watermark को Cut कर देना है Cut करने के बाद आप यहाँ पर अपना नाम लिख सकते हैं या फिर आप जो भी चाहे वो लिख सकते हैं या ठीक है तो यहाँ पर मैं Example के लिए नाम लिख देता हूँ यहाँ ठीक है इस तरीके से मैंने ये नाम लिख दिया है अक्षे ठीक है Example के लिखा आप जो मर्जी लिख सकते हैं अब यहाँ पर Save का बटने Save पे सेलेक्ट करना है तो इस तरीके से आपके Camera का Watermark चेंज हो जाता है